में नीतीश कैबिनेट की पहली बैठक होगी। 23 नवंबर से शुरू होगा विधानसभा सत्र। विधानसभा सत्र को लेकर बनाई जाएगी सहमति। कल 15 मंत्रियों के साथ नीतीश ने ली थी मुख्यमंत्री पद की शपथ। तो 23 नवंबर से विधानसभा सत्र बुलाने की आप कह सकते हैं एक प्रस्ताव जो है वो कैबिनेट दे सकता है, उसका गवर्नर के पास आपको जाना होगा। और 23 तारीख से आप कह सकते हैं विधानसभा का सत्र बुलाया जाएगा। आपको बिहार की पाँच तस्वीरें दिखाते हैं जिनसे आप समझ सकते हैं कि नीतीश कैबिनेट में किस पार्टी के कोटे से कितने मंत्री हैं। हालाँकि अभी प्रोफाइल तय नहीं हुआ है, लेकिन यह माना जा रहा है कि तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी ही डिप्टी सीएम होंगी बीजेपी के कोटे से। पहले एक डिप्टी सीएम था, अब दो डिप्टी सीएम होंगे क्योंकि बीजेपी की सीट बड़ी है। जेडीयू के पाँच, बीजेपी के सात, हम पार्टी से एक और वीआईपी से एक मंत्री होगा। यानी ये एक एक खागा और एक शपथ के आधार पर हम बता रहे हैं। हालाँकि पोर्टफोलियो अभी तक तय नहीं हुआ है। India News ने बिहार के डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद से एक्सक्लूसिव बातचीत की है। सुनिए क्या है बिहार को बदलने का उनका प्लान।
नई सवेरा है और बिहार सरकार का नया आज दिन है। तारकिशोर जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपको उप मुख्यमंत्री पद का आप चिन्हित हुए हैं, किस तरीके से बिहार की इस नई सुबह का देख रहे हैं?
नहीं, निश्चित रूप से देख रहे हैं कि आत्मनिर्भर बिहार जो माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री जी का, माननीय मुख्यमंत्री जी का, हमारी पार्टी का जो एक विजन है कि आत्मनिर्भर भारत और आत्मनिर्भर बिहार कैसे करें और सारे जो रोजगार के अवसर हैं, जो विकास की गाड़ी लगातार विगत तीन कार्यकाल से चल रही है और उसको कैसे और बेहतर तरीके से हम सूबे के गांव-गांव, टोलों टोलों तक कैसे पहुंचाएँ, ये हमारा लक्ष्य है।
एनडीए में भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। आप इतने सालों तक कार्यकर्ता रहे हैं और आप सरल और स्वभाव के लिए जाने जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने उप मुख्यमंत्री पद से आपको चिन्हित किया है, आगे चल के भी इसी सरलता से आप भारतीय जनता पार्टी की और बिहार की सेवा करते दिखेंगे।
हाँ, निश्चित रूप से इसी का नाम भारतीय जनता पार्टी है कि सामान्य कार्यकर्ता भी इस दायित्व में आ सकता है, उसको जिम्मेदारी मिल सकती
सात निश्चय से आप लड़े थे, क्या आगे का आपका?
है। निश्चित रूप से जो माननीय मुख्यमंत्री जी का जो मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना पार्ट टू है, उस पर हम सब काम करेंगे। धीरे धीरे सरकार अब गठित होने जा रही है, फिर आगे की बात और आगे करेंगे। सारे विषय हम लोगों के सामने में है, उन सारे विषयों पर बात करेंगे, काम करेंगे और बिहार को आगे ले जाएँगे।
तारकिशोर जी हमसे बातचीत करते हुए साफ तौर पर आगे बिहार के विकास के लिए काम करेंगे। भारतीय जनता पार्टी ने उप मुख्यमंत्री पद से चिन्हित किया है। आप देख सकते हैं तमाम कार्यकर्ता यहाँ पर मौजूद हैं, बधाई देने के लिए आए हैं। एक नई सुबह है बिहार सरकार के लिए। तारकिशोर जी और रेणु देवी जी को उप मुख्यमंत्री पद से चिन्हित किया गया है और तमाम लोग यहाँ पर लगातार सुबह से ही भीड़ जुटी हुई है यहाँ पर तारकिशोर जी के घर पर। और अब यहाँ से सीधे कैबिनेट की मीटिंग के लिए यहाँ से रवाना होंगे और पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूशन वहाँ पर किया जाएगा। कैमरा पर्सन अविनाश के साथ ऐश्वर्य जैन, India News, पटना।
तारकिशोर प्रसाद को आपने सुना, ऐश्वर्या हमारे संवाददाता उनसे एक्सक्लूसिव बातचीत कर रहे थे। सीधे ऐश्वर्या के पास चलते हैं जो कि बिहार से हमसे लाइव जुड़े हैं। ऐश्वर्या, कैबिनेट की पहली मीटिंग है, एजेंडा क्या क्या है आज का?
देखिए, साफ तौर पर पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूशन होना है और इसी के चलते सचिवालय में इस मीटिंग को रखा गया है। कैबिनेट के तमाम जो कल मंत्री जिन्होंने शपथ ली है उन सभी को बुलाया गया है और अब फैसला होगा कि किसको कौन सा मंत्रालय मिलता है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी पहले से ही पूरे कैबिनेट के इस गठन में अपर हैंड पर रही है। बड़े भाई के तौर पर बीजेपी को माना जा रहा है एनडीए में और चाहेगी कि सबसे जो मुख्य मंत्रालय है, गृह मंत्रालय, फाइनेंस डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री, खाद्य मंत्रालय, तमाम मंत्रालय बीजेपी अपने पास रखना चाहती है। इसको लेकर कहीं ना कहीं मंथन होगा। नीतीश कुमार के पास शुरू से ही गृह मंत्रालय रहा है, वो मुख्यमंत्री रहे हैं, लेकिन इस बार बीजेपी चाहेगी कि जो दो उप मुख्यमंत्री बने उनको भी बड़े पोर्टफोलियोज मिले और इसी को लेकर कई घंटों तक अभी मीटिंग चलने वाली है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे सचिवालय और यहाँ पर तमाम वो मंत्रियों का आना शुरू हो चुका है। पहली कैबिनेट की मीटिंग है, आज पहला दिन है नई सरकार का। कल जब शपथ ग्रहण समारोह कंक्लूड हुआ उसके बाद हमने तमाम मंत्रियों से बात करी, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि एनडीए के चारों घटक दल मिलकर बीजेपी, जेडीयू, एचएएम और वीआईपी मिलकर बड़े ही आसानी से अगले पांच साल की सरकार चलाने वाले। देखना बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि जो बोल रहे हैं वो होगा या नहीं, क्योंकि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी चाहेगी कि दिल्ली से रिमोट कंट्रोल की सरकार बिहार में चलती रहे।
बहुत शुक्रिया ऐश्वर्या, आप नजर बनाए रहिए। सटीक विश्लेषण ऐश्वर्या आपको बिहार से दे रहे हैं। लगातार चुनाव में ऐश्वर्या वहां थे, लगातार एक्सक्लूसिव बातचीत कर रहे हैं India News के लिए और पल पल की अपडेट्स दे रहे हैं। कैबिनेट में क्या होता है, क्या एजेंडा होता है, विधानसभा सत्र कब से होगा, पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा, कैसे के कोटे में कितनी मंत्रालय आएंगे, ये सब सबसे पहले हम आपको बताएंगे India News पर।